Lab test report के साथ आज हम रिव्यू करने वाले हैं fast and up के फ्यूजन टेक प्रोटीन को। आज की वीडियो में फिर से हम एक प्रोटीन सप्लीमेंट को रिव्यू करने वाले हैं। प्रोडक्ट है आज हमारे पास fast and up का फ्यूजन टेक प्रोटीन। 27 सर्विंग की पैकिंग है मेरे पास और चॉकलेट फ्लेवर है। इस वीडियो में हम इस प्रोडक्ट के ब्रांड मैन्युफैक्चरिंग से लेके इसकी mixability, taste, price, lab test report सारी डिटेल्स आज डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करता हूं मैं इस प्रोडक्ट के ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग से। तो इस प्रोडक्ट का जो ब्रांड है fast and up, वो एक स्विट्ज़रलैंड बेस्ड कंपनी है, नोवेल्टी फार्मा उनका ब्रांड है। इंडिया में नोवेल्टी फार्मा के fast and up के बिजनेस को हैंडल करती है full life health care private limited, जो कि एक महाराष्ट्र में बेस्ड जीएमपी सर्टिफाइड कंपनी है। Full life health care private limited की एक कंपनी है Aeronutrix sports products private limited, जो इस प्रोडक्ट के मार्केटिंग और सेलिंग का काम करती है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि ये fast and up जो प्रोडक्ट है ये बाहर का है, लेकिन इंडिया में इस प्रोडक्ट को इंडियन कंपनी ही मैन्युफैक्चर कर रही है और इंडियन कंपनी ही इसकी मार्केटिंग और सेलिंग का काम कर रही है। तो बात होगी प्रोडक्ट के ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग की। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की पैकिंग के बारे में। तो पैकिंग के लिए fast and up ने एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक इस्तेमाल किया है। प्रोडक्ट की जो पैकिंग है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है। प्रोडक्ट के ऊपर डिटेल्स भी बहुत अच्छे तरीके से दी गई है, सारी डिटेल्स बहुत अच्छे से प्रिंटेड है। प्रोडक्ट के ऊपर एक स्कैन कोड दिया गया है, जिसे आप स्कैन करके पता लगा सकते हैं कि आपके पास जो प्रोडक्ट पहुंचा है वो ओरिजिनल पहुंचा है या नहीं। आप इस स्कैन कोड को स्कैन करके पता लगा सकते हैं। एक और स्पेशल चीज़ है इस प्रोडक्ट की पैकिंग के बारे में, वो है कि आपको इसके अंदर स्कूप को ढूंढना नहीं पड़ता है। जब आप इस प्रोडक्ट को ओपन करते हैं तो स्कूप आपको इसके अंदर लटका हुआ मिल जाता है, एक स्पेशल हैंडल लगाया गया है। तो छोटी सी चीज़ है, छोटा सा इनिशिएटिव है कंपनी की तरफ से, लेकिन एक अच्छी बात है, एक अच्छा इम्पैक्ट डालता है कि आपको स्कूप ढूंढने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती है, स्कूप आपको ऊपर ही मिल जाता है। तो बात हो गई प्रोडक्ट की पैकिंग की। बात करते हैं इस प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन में कंपनी ने लिखा है कि इसकी आठ सौ इक्यानवे ग्राम की पैकिंग के अंदर आपको 27 सर्विंग मिलती है। एक सर्विंग का साइज़ है 33 ग्राम। 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलता है, 5.85 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं और 1.05 ग्राम इसके अंदर आपको फैट्स मिलते हैं। फैट की मात्रा एक ग्राम के राउंड है, आप इसे ना के बराबर ही मान सकते हैं।
कार्बोहाइड्रेट्स की बात करें तो एक स्कूप के अंदर है 5.85 ग्राम, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा लगता है एक ब्लेंड प्रोटीन के लिए। करंटली मार्केट के अंदर जो हम whey protein कंसंट्रेट या ब्लेंड परचेज करते हैं उसमें दो ग्राम के अराउंड कार्बोहाइड्रेट्स मिलता है, इसमें छः ग्राम के लगभग है, तो थोड़ा सा ज़्यादा है। कंपनी से थोड़ा सा और कम कर देती तो बेटर लगता मुझे। <clears throat> बात करें अगर इस प्रोडक्ट के प्रोटीन के बारे में तो एक स्कूप के अंदर है 24 ग्राम प्रोटीन, जो कि हो जाता है 72.7 परसेंट के अराउंड, जो कि एक एवरेज मात्रा के अंदर लगता है मुझे, ना ही आ, कम है ना ही ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर है, एक एवरेज क्वांटिटी है प्रोटीन की पर स्कूप के अंदर। बात हो गई प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी ने प्रोडक्ट के ऊपर दी हुई है। एक स्कूप की जो अमीनो एसिड प्रोफाइल है वो प्रोडक्ट के ऊपर प्रिंटेड है। इसकी अमीनो एसिड प्रोफाइल इसके प्रोटीन कंटेंट को मैच भी करती है। जितना प्रोटीन कंपनी ने लिखा है कि 24 ग्राम प्रोटीन है, वो इसकी अमीनो एसिड प्रोफाइल को एग्जैक्ट मैच करता है। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल ठीक है प्रोडक्ट की। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में, क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर डाली गई हैं उनकी बात कर लेते हैं आगे। तो इंग्रेडिएंट लिस्ट में सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है whey protein कंसंट्रेट, दूसरा है पी प्रोटीन, यानी कि जो 24 ग्राम प्रोटीन मिल रहा है आपको वो whey protein और पी प्रोटीन से मिल रहा है, प्लांट प्रोटीन से मिल रहा है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है परमिटेड फ्लेवर है, चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास, तो इस फ्लेवर को तैयार करने के लिए आर्टिफिशियल फ्लेवर का इस्तेमाल किया गया होगा। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है कोकोआ पाउडर। ये भी एक चॉकलेटी फ्लेवर देता है आपके प्रोडक्ट को, साथ के साथ थोड़ी सी प्रोटीन की क्वांटिटी भी आ जाती है कोकोआ पाउडर से, बहुत ज़्यादा नहीं आती है लेकिन थोड़ा सा जो प्रोटीन है वो कोकोआ पाउडर से भी आ जाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है edible starch. Starch basically carbohydrate का दूसरा नाम होता है, तो कंपनी ने मेंशन नहीं किया है कि कौन सा स्टार्च डाला है, कॉर्न स्टार्च डाला है या कोई और स्टार्च डाला गया है इसके अंदर। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो कुछ एंजाइम्स हैं, प्रोटीएज है, हेमिसेलुलोजेस है और एंजाइम के साथ साथ इसके अंदर प्रोबायोटिक्स भी है। ये बेसिकली डाइजेशन में हेल्प करते हैं। अगर किसी को डाइजेशन के इश्यूज रहते हैं तो उनके लिए ये चीज़ें हेल्पफुल रहती हैं। लास्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है परमिटेड स्वीटनर। ये बेसिकली आपके प्रोडक्ट की कैलोरीज को इंक्रीज़ किए बिना उसको स्वीट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो कंपनी ने मेंशन नहीं किया है कि कौन सा स्वीटनर डाला है, सुक्रालोज डाला गया है या स्टीविया डाला है, ये कंपनी ने मेंशन नहीं किया है, जस्ट लिखा गया है कि परमिटेड स्वीटनर है इसके अंदर। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिल जाते हैं हमें इस, इसके अंदर। इन सभी चीज़ों से ये मिलकर ये प्रोटीन पाउडर बना है।
बात हो गई प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। तो फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने डिस्क्लोज नहीं किया है, ना ही प्रोडक्ट के ऊपर लिखा है, ना ही ईमेल के थ्रू कंपनी ने मुझे फिल्ट्रेशन मेथड बताया। जब मैंने कंपनी को ईमेल किया कि भाई मुझे इसका फिल्ट्रेशन मेथड बता दीजिए, तो कंपनी ने ये बोला कि आपको हाई क्वालिटी प्रोटीन मिलेगा, यूरोप से या यूएसए से मंगवाया हुआ आपको प्रोटीन मिलेगा, लेकिन फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने नहीं बताया। जस्ट ये बोल दिया कि आपको एक क्वालिटी और स्टैंडर्ड का प्रोटीन मिलेगा। तो पहले भी मैंने fast and up का एक प्रोडक्ट रिव्यू किया था, fast and up plant protein, उसका भी फिल्ट्रेशन मेथड नहीं बताया था कंपनी ने। तो मुझे पता नहीं कि क्यों ये कंपनी फिल्ट्रेशन मेथड डिस्क्लोज नहीं करती है। बहुत सारी कंपनियां हैं मार्केट के अंदर, छोटी-छोटी कंपनियां हैं, वो अपने प्रोडक्ट के ऊपर फिल्ट्रेशन मेथड लिख कर देने लगी है। तो ये कंपनी बताती नहीं है कि कौन सा फिल्ट्रेशन मेथड है इनका। तो ले देकर बात यहाँ पर ख़त्म कर सकते हैं कि अगर आपको कंपनी पे विश्वास है तो आप ये मान लीजिएगा कि ये नेचुरली फिल्टर्ड प्रोटीन है। अगर आपको कंपनी पे विश्वास नहीं है तो आप ये मान लीजिएगा कि ये केमिकली फिल्टर्ड प्रोटीन है। कंपनी ने फिल्ट्रेशन मेथड नहीं बताया है। बात हो गई फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में। तो कंपनी ने लिखा है कि इसके एक स्कूप का जो साइज़ होगा वो होगा 33 ग्राम का। जब मैंने अपने किचन वेइंग स्केल के ऊपर इसे चेक किया तो इसका एक लेवल स्कूप 32 ग्राम का हो गया, यानी कि सर्विंग साइज एक्यूरेट ही आ रहा है, 32-33 ग्राम का स्कूप हो जाएगा। बात करें अगर इस प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी के बारे में, तो प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। 15-20 सेकेंड के अंदर ये प्रोडक्ट पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के टेस्ट के बारे में, तो चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास। इस प्रोडक्ट के चॉकलेट फ्लेवर का जो टेस्ट है वो थोड़ा सा चॉकलेटी है और थोड़ा सा स्वीट है। साथ के साथ एक प्रॉब्लम भी है इस प्रोडक्ट के टेस्ट के अंदर, वो है कि इस प्रोडक्ट का जो टेस्ट में आपको एक आटे वाली सी फीलिंग आती है। उसका रीज़न ये है कि इसके अंदर है पी प्रोटीन, जो प्लांट प्रोटीन है, उसकी वजह से जब आप इसे पीते हैं तो आपको एक थोड़ा सा ऐसा महसूस होता है कि आप हल्का सा कुछ आटा घोल कर पी रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इस प्रोडक्ट के अंदर ही प्रॉब्लम है। जब भी आप किसी भी कंपनी का प्लांट प्रोटीन परचेज़ करेंगे, हर प्लांट प्रोटीन में आपको ये जो प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो प्लांट प्रोटीन का जो टेस्ट जो होता है वो whey protein जितना सुपीरियर नहीं होता है। हर प्लांट प्रोटीन के अंदर आपको थोड़ी सी हल्की सी आटे वाली फीलिंग आती ही आती है, चाहे किसी भी कंपनी का आप परचेज़ कर लीजिए। तो जब भी आप कोई प्लांट प्रोटीन परचेज़ करें तो ये मान के चलिएगा कि आपको whey protein जितना सुपीरियर टेस्ट नहीं मिलेगा, आपको वो आटे वाली फीलिंग महसूस होगी ही होगी, चाहे किसी भी कंपनी का हो। शायद ही किसी कंपनी का ऐसा प्लांट प्रोटीन आए जिसमें आपको वो फीलिंग ना आए। तो ये चीज़ आपको पहले ही मान के चलनी है टेस्ट के बारे में। तो बात होगी प्रोडक्ट के टेस्ट के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में। तो करंटली आपको इसकी ट्वेंटी फाइव सर्विंग की पैकिंग इनकी वेबसाइट पे मिलती है thirty one hundred ninety nine rupees में। Thirty one hundred ninety nine rupees में आपको इसकी दो पैकिंग मिलती है ट्वेंटी फाइव सर्विंग की। जब मैंने इस प्रोडक्ट को परचेज़ किया था तो इसकी ट्वेंटी सेवन सर्विंग की पैकिंग मिली थी। वैसे मैंने प्रोडक्ट इनकी वेबसाइट से परचेज़ नहीं किया था, मैंने एक दूसरी वेबसाइट है ह्यूगा लाइफ है शायद, उससे परचेज़ किया था। तो आ, मुझे इस, इसकी जो पुरानी पैकिंग है वो मिली होगी। करंटली न्यू पैकिंग इसकी ट्वेंटी फाइव सर्विंग की आती है। तो करंटली आपको इनकी वेबसाइट पे इसकी 25 सर्विंग की जो दो पैकिंग है वो thirty one hundred ninety nine rupees में मिलती है, यानी कि एक पैकिंग आपको पड़ेगी लगभग सोलह सौ रुपये के अंदर। तो सोलह सौ रुपये के अंदर आपको twenty five serving twenty five servings मिलती है, यानी कि एक सर्विंग का प्राइस पड़ जाता है लगभग sixty three rupees. Sixty three rupees में अगर आपको ट्वेंटी फोर ग्राम प्रोटीन मिलता है तो एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस पड़ जाता है लगभग दो रुपये साठ पैसे या सिक्सटी सिक्स पैसे। जब मैंने कैलकुलेट किया था तो दो रुपये छियासठ पैसे आए थे शायद। तो करंटली मार्केट के अंदर कुछ कंपनियां ढाई रुपये में भी एक ग्राम प्रोटीन दे रही है फ्लेवर वाला, कुछ कंपनियां तीन रुपये से भी ज़्यादा लगा रही हैं एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस फ्लेवर वाले का। तो इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है, एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस पौने तीन रुपये से थोड़ा कम पड़ रहा है। तो करंट मार्केट के हिसाब से मैं बोलूँगा कि इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो ठीक है, एवरेज आ रहा है, ना सस्ती साइड में है ना महंगी साइड में है मेरे हिसाब से। बात हो गई प्रोडक्ट के प्राइस की। अब लास्ट में बात करते हैं इसकी lab test report की। देखते हैं कि इसकी lab test report कैसे आई है। तो मैंने इसकी lab test report करवाई है एक N A B L accredited laboratory से। तो कंपनी ने लिखा है कि इसके 33 ग्राम के स्कूप के अंदर आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलेगा, यानी कि कंपनी 100 ग्राम के अंदर आपको 72.7% प्रोटीन बोल रही है। मेरी lab test report में रिजल्ट्स आए हैं कि इसके 100 ग्राम के अंदर आपको 73.17% प्रोटीन मिलेगा, यानी कि 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 24.1 ग्राम प्रोटीन मिलेगा। जो तो जितना कंपनी बोल रही है उतना प्रोटीन है इस प्रोडक्ट के अंदर। प्रोटीन कंटेंट मैच करता है, प्रोटीन की जो क्वांटिटी है वो ठीक है प्रोडक्ट की।
तो ये इस प्रोडक्ट की lab test report है, ये इसके रिजल्ट्स हैं। रिपोर्ट आपके सामने है, रिजल्ट्स आपके सामने है। तो ये सारी डिटेल्स थी इस प्रोडक्ट के बारे में, ये मेरी राय थी इस प्रोडक्ट के बारे में। मुझे जैसा प्रोडक्ट लगा हमेशा की तरह मैंने आपको बता दिया है। प्रोडक्ट के ब्रांड से लेके lab test report सब कुछ आपके सामने रख दिया है। सारी डिटेल्स देखने के बाद अगर आपको प्रोडक्ट ठीक लगता है तो आप इनकी वेबसाइट से जाके परचेज़ कर सकते हैं। अगर नहीं परचेज़ करना चाहते तो वो भी आपकी चॉइस है, आपका डिसीज़न है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। मैं हमेशा की तरह वही एक रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो के लास्ट में कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको किसी और प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए तो उसका नाम आप कमेंट में बता दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.